Hello everybody, welcome to Magnet Brains Hindi medium channel और मैं हूं अनीशा, आपकी अपनी english एडुकेटर। और आज मैं स्टार्ट करने वाली हूं class 8 की जो UP Board की आपकी english बुक है, that is rainbow book, उसका chapter number 7, that is veer abdul hamid। और आज इस Chapter के मैं कवर करूंगी एक्सप्लेनेशन, एक एक लाइन बाय लाइन मैं आपको एक्सप्लेन करने वाली हूँ। तो सबसे पहले एक छोटा सा इंट्रोडक्शन देख लेते हैं कि Chapter किस बारे में है। नाम से ही समझ में आ रहा है veer abdul hamid। तो ये जो Chapter है ये हमारी इंडियन आर्मी, हमारी हिंदुस्तानी फ़ौज के वीर और बहुत ब्रेव, बहुत बहादुर सोल्जर, सिपाही के बारे में है, जिनका नाम था veer abdul hamid। और आज इस Chapter में हम पढ़ने वाले हैं कि कैसे एक जाबाज सिपाही अपने देश के लिए अपनी जान भी दे देता है, देश के लिए मर मिटता है। 1965, 1965 में जब हिंदुस्तान और पाकिस्तान के बीच में युद्ध, वॉर हुआ था, उस वॉर में कैसे veer abdul hamid की वजह से हम कितना ज़्यादा आगे बढ़ पाए थे और कैसे इन, इन, इनके क्या कॉन्ट्रीब्यूशंस थे, यानी कि इन्होंने क्या क्या किया जिसकी वजह से दुश्मन हमारे देश में एंटर ही नहीं हो पाया। तो उसके बारे में आज हम पढ़ेंगे। Let's begin the chapter. This is the story of a brave soldier named Abdul Hamid. He was a company quarter master Havildar in the Indian Army. He was a brave soldier. He fought in the 1965 war between India and Pakistan. Difficult words का मीनिंग देख लेते हैं। ब्रेव का मतलब बहादुर, सोल्जर मतलब सिपाही, कंपनी का मतलब क्या है? सैनिकों का दल। कंपनी यानी कि बहुत सारे सैनिक जब एक दल, एक ग्रुप में होते तो यानी उनकी पूरी एक कंपनी बनी हुई है। हवलदार का मतलब क्या होता है? थल सेना का पद, यानी ये पूरी कंपनी का जो हेड होता है, जो सिपाही, उसको हम हवलदार कहते हैं। अब देखते हैं आगे। ये जो कहानी है ये बहुत ब्रेव सोल्जर यानी बहुत ही बहादुर सिपाही के बारे में है जिनका नाम है अब्दुल हामिद। वो कंपनी क्वार्टर पे मास्टर हवलदार थे, यानी कि इंडियन आर्मी में जो एक कंपनी थी, यानी कुछ सैनिकों का जो एक ग्रुप था, जो कंपनी थी, उसके हवलदार थे, यानी कि उस कंपनी के हेड थे हमारी इंडियन आर्मी यानी हिंदुस्तानी फ़ौज में। वो बहुत ही जाबाज और बहुत ही ब्रेव, बहुत ही ज़्यादा बहादुर एक सिपाही थे। 1965, 1965 में जो हिंदुस्तान और पाकिस्तान के बीच में जो लड़ाई हुई थी उसमें इन्होंने लड़ाई करी, फाइट किया और बहुत दिलेरी से फाइट किया। आगे पढ़ते हैं। Abdul Hamid was born in Dhampur village of Ghazipur district in Uttar Pradesh on 1st July 1933 in a Muslim family to Sakina Begum and Muhammad Usman. तो जो अब्दुल हामिद थे वो धर्मपुर नाम के एक गांव में पैदा हुए थे। अब ये गांव कहाँ था? ये गांव गाजीपुर डिस्ट्रिक्ट यानी गाजीपुर ज़िले में था, जो कि यूपी उत्तर प्रदेश में था। और किस तारीख पर इनका जन्म हुआ था? 1 जुलाई 1933 को इनका जन्म हुआ था, एक मुस्लिम फैमिली में हुआ था और इनकी मदर का नाम था सकीना बेगम और इनके फादर का नाम था, वालिद साहब का नाम था Mohammad Usman. Okay, Would you like to know how he became the hero of the 1965 war between India and Pakistan? तो यहाँ पे Chapter में राइटर हमसे सवाल पूछ रहे हैं कि क्या आप जानना चाहते हैं कि कैसे अब्दुल हामिद 1965, 1965 में जो लड़ाई हुई थी इंडिया और पाकिस्तान के बीच में, इस लड़ाई के कैसे वो हीरो बन गए थे? इफ़ येस तो चलिए आगे बढ़ते हैं, देखते हैं कि क्या है इनकी कहानी। It was early morning of 10th September 1965. India was fighting against Pakistan. A Pakistani regiment of Patton tanks was marching on the Bhikhiwind Amritsar road in the Khemkaran sector of India. It had reached a village named Chima. This village was on the Indo-Pak border. पहले सबसे वर्ड्स, डिफिकल्ट वर्ड्स के मीनिंग्स देख लेते हैं। रेजिमेंट का मतलब क्या होता है? सैन्य टुकड़ी। अगर यहाँ पे बात करी गई है पाकिस्तानी रेजिमेंट की, तो यानी पाकिस्तानी जो ग्रुप था, जो सैनिकों का दल था, ग्रुप था, उसके बारे में बात हो रही हो ही जा रही है कि वहाँ पे उनका रेजिमेंट था, यानी पूरा ग्रुप था, जहाँ पर उनके साथ उनके सब सामान, टैंक्स वगैरह सब कुछ था। पैटर्न टैंक्स क्या होते हैं? ये वाले टैंक्स जो कि लड़ाई में यूज़ होते हैं। ओके, मार्चिंग का मतलब क्या होता है? अगर बोला जा रहा है जब कोई लोग या ग्रुप ऑफ पीपल आपकी तरफ, आपके, आपको अटैक करने के लिए आगे बढ़ रहे हैं, आपकी तरफ आ रहे हैं, यानी मार्चिंग हो रही है, ठीक है ना। सेक्टर का मतलब क्या होता है? क्षेत्र। ओके, और बॉर्डर का मतलब सीमा। अब देखते हैं सेंटेंस, सारे सेंटेंसेस का एक्सप्लेनेशन। ये बात है अर्ली मॉर्निंग, यानी बिल्कुल सुबह सुबह की बात है, 10 सितंबर की सुबह की बात है 1965 में, जब हिंदुस्तान, हमारा देश हिंदुस्तान लड़ाई कर रहा था, बॉर्डर पे, सीमा पर लड़ाई कर रहा था पाकिस्तान से, एक वॉर चल रही थी। और एक पाकिस्तानी रेजिमेंट यानी पाकिस्तानी ग्रुप के जो सैनिकों का जो दल था, वो अपने टैंक्स के साथ, अपने इन सारे टैंक्स की तरफ, किसकी तरफ मार्च कर रहे थे? हिंदुस्तान की तरफ मार्च करते हुए आ रहे थे। और किस तरफ आ रहे थे? भीखविंड की तरफ आ रहे थे। ये एक जगह है अमृतसर रोड पे, और खेमकरण सेक्टर, खेमकरण जो क्षेत्र है हिंदुस्तान का, उसकी तरफ आ रहे थे अपने सारे टैंक्स लेके हम हिंदुस्तानी, हिंदुस्तानियों की तरफ अटैक करने के लिए, यानी वार करने के लिए। और फाइनली ये लोग कहाँ पहुँच गए? अपने टैंक्स लेकर ये लोग पहुँच गए थे एक गांव में, गांव की तरफ पहुँच गए थे। उस गांव का नाम था चीमा। ये जो गांव था ये इंडो पाक बॉर्डर पे था, यानी इंडो पाक यानी इंडियन इंडिया पाकिस्तान की जो बॉर्डर थी, जो सीमा थी, वहीं पर ये गांव था चीमा। और मान लीजिए आप कि ये अपने टैंक्स लेके मानो इस गांव तक पहुंच गए थे। अब ये बॉर्डर है या इंडिया है, अपने टैंक्स लेके समझो सीमा तक ये लोग पहुंच ही गए थे।
In this sector, the battle had been going on since September 6. Here, Havildar Abdul Hamid and the other soldier of 4 Grenadiers Company were waiting to face the Pakistani army. अब ये जो बात है ये 10 सितंबर की सुबह की चल रही है कि इसे ये लोग अपने टैंक्स लेकर आ गए थे। क्यों लेकर आ गए थे? क्योंकि ऑलरेडी 6 सितंबर, 6 सितंबर से जो बैटल था, जो लड़ाई थी, वो ऑलरेडी स्टार्ट हो चुकी थी। यहाँ पर ये जो बॉर्डर थी जहाँ पे ये लोग अपने टैंक्स लेकर आ गए थे, वहीं पर हमारे हवलदार अब्दुल हामिद जो थे वो वहाँ पर थे और उनके साथ एक सोल्जर और था। वो एक सोल्जर कौन था? वो फोर ग्रेनेडियर कंपनी का एक सोल्जर था। अब फोर ग्रेनेडियर कंपनी एक कंपनी का नाम है, उसमें कौन होते हैं? ग्रेनेडियर्स होते हैं। ग्रेनेडियर्स यानी कि हथगोला फेंकने वाला सिपाही। हथगोला क्या होता है? अगर आपने कभी टीवी में या पिक्चरों में देखा है कि जो सोल्जर्स होते हैं, जो सिपाही होते हैं, वो ऐसे बॉम्ब लेते हैं, इसको मुंह से इसका पिन होता है, उसको खींच के निकालते हैं और फेंकते हैं और वो ब्लास्ट होता है, तो उसको हथगोला कहते हैं हिंदी में। तो कहा जा रहा है कि फोर ग्रेनेडियर्स कंपनी, ये एक कंपनी का नाम था, इसमें ग्रेनेडियर्स थे, यानी वो सिपाही थे जो हथगोले फेंक रहे थे, बॉम्ब बॉम्ब को फेंक रहे थे। तो इस कंपनी का एक सोल्जर और अब्दुल हामिद खान, ये दो लोग जो थे अपने कुछ सिपाहियों के साथ वहाँ पर बॉर्डर पे, सीमा पर थे, जब सामने ये लोग टैंक्स लेकर आ गए थे। यहाँ पर ये लोग क्या कर रहे थे? ये लोग वेट कर रहे थे कि अगर पाकिस्तानी आर्मी की तरफ से कोई आता है तो ये लोग उनका डट कर सामना करेंगे। Brave Abdul Hamid was sitting in a jeep. He had a special gun. The Patton tanks of the Pakistani army were not very far, far from him. तो ये जो बहादुर अब्दुल हामिद थे वो वहीं पर सीमा पर बैठे हुए थे अपनी जीप में। इनके पास एक स्पेशल बंदूक थी, एक गन थी, और जो पैटर्न टैंक्स थे पाकिस्तानी फ़ौज के वो बहुत ज़्यादा दूर नहीं थे अब्दुल हामिद से, यानी वो अपनी जीप में जब बैठे हुए थे तो उनको दूर से दिख रहे थे कि टैंक्स हम लोगों की तरफ आ रहे हैं। He could hit the tanks with his guns if he wanted to. He was a good shot, but he did not want to waste his shots. He wanted to hit the tanks with each of his shots. तो अब उनको दूर से दिख तो रहे थे कि टैंक्स आ रहे हैं, और वहाँ जीप में बैठे बैठे वो शॉट यानी कि अपना निशाना लगा भी सकते थे टैंक पर, वहाँ पर टैंक को ब्लास्ट कर देते। वो एक बहुत अच्छे शॉट थे, he was a good shot, यानी एक ऐसे शूटर थे जिनका निशाना बिल्कुल परफेक्टली लगता है। लेकिन फिर भी उनको ये रिस्क नहीं लेना था अपना, क्यों? ताकि उनको लग रहा था कि मुझे अपने शॉट्स यानी अपनी अपनी जो गोलियां हैं, अपने जो शॉट्स हैं, उनको मुझे वेस्ट नहीं करना, बंदूक की गोलियां उनको ख़त्म नहीं करनी थी, इसलिए उन्होंने अपनी बंदूक की गोलियों को बचा के रखा कि जब थोड़े पास आ जाएंगे जहां पता है कि निशाना बिल्कुल एक्यूरेटली ही लगेगा, बिल्कुल सही तरीके से लगेगा, तब मैं लगाऊंगा इनके टैंक्स पर निशाना।
ठीक है। The Pakistani tanks were very powerful and dangerous. They were approaching nearer and nearer. ये जो पाकिस्तान के टैंक्स थे बड़े-बड़े, अगर ये आ जाते तो ये हमारे पूरे हिंदुस्तान को ख़त्म कर सकते थे और ये बहुत ज़्यादा ताकतवर थे और बहुत ख़तरनाक भी थे। ये जो टैंक्स थे अप्रोच कर रहे थे, यानी हम लोगों की तरफ, हिंदुस्तानी सीमा, इंडियन बॉर्डर की तरफ नियरर एंड नियरर, यानी बहुत पास हम लोगों की तरफ आते ही जा रहे थे ये लोग। They were firing continually. Brave Abdul Hamid marched forward. He saw a Pakistani tank. He turned his gun and fired a shot. The tank caught fire and went up in flames. अब ये जो पाकिस्तान, दे कौन, किन की बात हो रही है, जो पाकिस्तानी आर्मी की बात हो रही है कि वो लोग कंटिन्यूअली यानी कि लगातार हिंदुस्तानियों की तरफ फायरिंग कर रहे थे, बंदूक से अपने गोलीबारी कर ही जा रहे थे। और जो हमारे बहादुर अब्दुल हामिद थे उन्होंने भी फिर मार्च फॉरवर्ड किया। जैसे ही देखा कि अब पास आ रहे हैं, कंटिन्यूसली लगातार गोलीबारी कर रहे हैं, तो उन्होंने क्या किया, उन्होंने भी मार्च फॉरवर्ड किया, यानी कि उन्होंने भी अपने सोल्जर्स के साथ पाकिस्तानी फौज की तरफ आगे बढ़े, उन पर अटैक करने के लिए, यानी उन पर हमला करने के लिए। अब्दुल हामिद ने देखा कि वहाँ पर एक पाकिस्तानी टैंक काफ़ी पास आ गया है। उन्होंने अपनी स्पेशल बंदूक, अपनी गन निकाली और एक शॉट मारा उन्होंने। वो जो टैंक था उसमें आग लग गई and went up in flames, यानी कि वो टैंक में आग लगी और भस्म हो गया वो टैंक, यानी उसमें आग लग गई, फट गया वो टैंक और फ्लेम्स यानी उसमें आग की लपटें निकल गई। यानी इस वक्त उन्होंने पाकिस्तानी आर्मी का एक टैंक बर्बाद कर दिया जो हिंदुस्तान को बर्बाद करने वाला था। All the soldiers of Abdul Hamid's company were very happy. जैसे ही ये टैंक अब्दुल हामिद ने बर्बाद कर दिया, ख़त्म कर दिया, तो उनकी कंपनी, उनके ग्रुप के दूसरे जो छोटे-छोटे दूसरे सिपाही थे, सोल्जर्स थे, वो बहुत खुश हो गए कि चलो हमारे हेड ने, हमारे जो, हमारी कंपनी का जो हेड आदमी है उसने एक टैंक को ख़त्म कर दिया। Suddenly he saw another tank. He fired shot again and it also bursted into flames. Four more tanks were seen. The Pakistanis wanted to attack Abdul Hamid's company and kill him. He was their biggest enemy. फिर अचानक से एक टैंक तो ख़त्म कर दिया उसने, फिर अचानक से उसने देखा कि एक और टैंक हिंदुस्तान की तरफ पाकिस्तान वाले लेकर आ रहे हैं। उन्होंने उस टैंक पर भी अपना बंदूक का निशाना लगाया और उसको भी बर्स्ट कर दिया, यानी फाड़ दिया, भस्म कर दिया और उसमें भी आग की लपटें निकलने लगी। और फिर उन्होंने क्या देखा, फोर मोर टैंक्स, यानी अब चार टैंक्स एक साथ हिंदुस्तान की तरफ आ रहे थे। अब क्या चाह रहे थे पाकिस्तानियों ने देखा कि ये अब्दुल हामिद जो है ये ऑलरेडी हमारे दो टैंक्स को बर्बाद कर चुका है, डिस्ट्रॉय कर चुका है, तो इसलिए वो चारों टैंक्स एक साथ ले आए हिंदुस्तान की तरफ। किसको अटैक करने के लिए, किस पर हमला करने के लिए, अब्दुल हामिद और उसकी कंपनी के जितने भी छोटे-छोटे, अ, सोल्जर्स थे, सिपाही थे, सब पर हमला करने के लिए और अब्दुल हामिद को किल करने के लिए वो चारों के चारों टैंक्स ले आए, यानी मार डालने के लिए। क्योंकि अब्दुल हामिद अब उनका सबसे बड़ा एनिमी यानी दुश्मन बन चुका था, जो कि उनके टैंक्स को ख़त्म करे जा रहा था, बर्बाद करे जा रहा था।
They turned the guns of their tanks towards him. Before he could fire, Abdul Hamid hit the third tank too. अब ये जो चारों टैंक्स के जो बड़े बड़े वो थे गन्स थे, उनमें बड़े बड़े गन्स अटैच होते हैं, उन चारों ने अपने बड़े बड़े गन्स अब्दुल हामिद की तरफ ऐसे निशाना लगाए और जब तक वो लोग निशाना लगाए लगाए तब तक तब तक अब्दुल हामिद ने उनका तीसरा टैंक भी गन का शॉट लगा के ख़त्म कर दिया। And there it went, it had caught fire. और तीसरा टैंक भी उनका गया, उसमें भी आग लग गई। अब कितने बचे टैंक्स? तीन टैंक्स बचे। Flames were rising up into the sky, but alas, one shell of the enemy hit his jeep. जो तीसरे टैंक में फायर लग गई थी, आग लग गई थी, उसकी जो लपटें थी मानो इतनी ऊपर आसमान तक जा रही थी। बट अलास, अलास एक ऐसा वर्ड है, एक ऐसा शब्द है जब अब जब बहुत दुख की बात होती तब आप इस वर्ड को यूज़ करते हो कि अरे यार, but alas one shell of the enemy hit his jeep. लेकिन अब क्या हुआ, बड़े दुख की बात है कि एक एनिमी यानी पाकिस्तानी दुश्मन का जो एक शेल था, शेल मतलब एक जो बम था, उस पाकिस्तानी दुश्मन ने एक शेल, शेल यानी बम को फेंका अब्दुल हामिद की तरफ और वो अब्दुल हामिद की जीप पर जा लगा और जीप ब्लास्ट हो गई। अब्दुल हामिद भी उस जीप में ही बैठे थे और वहीं से ही सब पूरे अपने गन के शॉट्स लगा रहे थे। और ये बहुत दुख की बात है कि तीन टैंक तो उन्होंने बर्बाद कर ही दिए थे। The brave hero fell down, और जो बहुत बहादुर जो हीरो था, सोल्जर हमारे अब्दुल हामिद थे, वो अपनी जीप से नीचे आकर गिर गए। He was deeply wounded yet he did not lose heart. वो बहुत बुरी तरीके से वुंडेड थे, यानी कि घायल हो गए थे, ज़ख्मी हो गए थे, लेकिन अब भी, अब भी उन्होंने हार नहीं मानी, यानी अब भी उनमें जो थोड़ी सी जान बची थी, अब भी उन्होंने हार नहीं मानी। उनको पता है कि मैं मर जाऊंगा, लेकिन उन्होंने हार नहीं मानी। He ordered his soldiers move forward and fight on. उन्होंने अपने सारे सिपाहियों को ऑर्डर दिए, आदेश करा कि आगे बढ़ो और लड़ो इनसे। They obeyed his orders and fought bravely. और सारे ही सोल्जर सिपाहियों ने उनके आदेशों का पालन किया, आगे बढ़े और पाकिस्तानी दुश्मन, दुश्मनों के खिलाफ बहुत बहादुरी से उनके सोल्जर्स ने भी लड़ाई करी। Some more tanks of the enemy were destroyed. और उनके सोल्जर्स, अब्दुल हामिद की कंपनी के जो सोल्जर्स थे, उन्होंने पाकिस्तानियों के कुछ और टैंक्स डिस्ट्रॉय कर दिए, यानी कि बर्बाद कर दिए। The Pakistani soldiers were afraid and fled. अब इतनी बहादुरी देख के जो पाकिस्तानी सिपाही थे वो बहुत डर गए और फ्लेड यानी वहाँ से भाग गए। फ्लेड यानी वहाँ से मैदान छोड़ के, लड़ाई छोड़कर भाग गए। This brave soldier of the Indian army died for his country. और वहीं पर ये जो बहादुर, अ, सिपाही हैं हमारे इंडियन आर्मी के, हमारे हिंदुस्तानी फ़ौज के, उन्होंने अपने देश के लिए वहीं पर जान दे दी। He was awarded the Paramvir Chakra posthumously और फिर उनकी मौत के बाद, उनकी डेथ के बाद, पोस्ट ह्यूमसली यानी मृत्यु के बाद, किसी की मृत्यु के बाद, तो उनकी मृत्यु के बाद उनकी फैमिली को क्या अवार्ड दिया गया? परमवीर चक्र दिया गया। ये होता है परमवीर चक्र। ये उन सोल्जर्स को, उन सिपाहियों को दिया जाता है जो बहुत ब्रेव, जो बहुत बहादुर होते हैं, दुश्मन के सामने अपने घुटने नहीं टेकते, देश के लिए सेल्फ सेक्रीफाइस पे चले जाते हैं, यानी खुद की जान भी गंवा देते हैं, लेकिन देश को कभी भी मिटने नहीं देंगे। He will always be revered and remembered by the people of our country as the bravest hero of 1965 war against Pakistan. His village has been named Hamid Dham after his name. जो अब्दुल हामिद अब्दुल हामिद हैं, उनको हम सारे हिंदुस्तानी हमेशा रिमेंबर करेंगे, हमेशा याद करेंगे उनकी बहादुरी के लिए, और वो हमेशा रिवर्ड करे जाएंगे, यानी रिस्पेक्टेड होंगे। यानी अब्दुल हामिद की जब जब भी जिक्र होगा उनको याद किया जाएगा, उनकी उनका नाम हमेशा सम्मान के साथ लिया जाएगा, क्योंकि उन्होंने बहुत ही क्योंकि उन्होंने बहुत ही बहादुरी से 1965 की जो लड़ाई थी पाकिस्तान के ख़िलाफ़, उसमें लड़ाई करी है। तो हमारे देश के लोग उनको जब भी याद करेंगे हमेशा सम्मान के साथ ही याद करेंगे। यहाँ तक कि जो आ, उनका गांव था जहाँ पर वो पैदा हुए थे, उनकी मौत के बाद, उनकी डेथ के बाद उनके गांव का दोबारा नाम दिया गया और उस गांव का नया नाम दिया गया था हामिद धाम। सो इस तरीके से आज तक वो लोगों के दिलों में जिंदा जिंदा है एक बहुत बहादुर सोल्जर के तौर पर। Okay, and with this we come to the end of this session. इस सेशन में, इस इस चैप्टर में हमें पेट्रियाटिज्म की फीलिंग आई, यानी देशभक्ति की फीलिंग आई। कहीं ना कहीं पढ़ाते हुए भी आ, मुझे जैसे मानो रोना सा आ गया था, क्योंकि मैं कहीं ना कहीं देश के लिए बहुत ज़्यादा फील करती हूँ। हम सरहद पर तो नहीं लड़ सकते जा कर के, लेकिन कहीं ना कहीं जब भी देश के हम वीरों के बारे में सुनते हैं तो हम इमोशनल हो जाते हैं, अगर हम सच्चे देशभक्त हैं। So with this we come to the end of this session. I hope आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। Do not forget to like, subscribe and share our YouTube channel. तब तक के लिए bye bye and take care.